नमस्कार, आप सभी का स्वागत DD News पर। आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश, मैं हूं मुकुल शर्मा। जीएसटी इतिहास रच रहा है और इसका सीधा फायदा अगर देखें तो हमारी अर्थव्यवस्था को मिल रहा है, जो कि लगातार मजबूत होती जा रही है। पिछले एक दशक की अगर हम बात करें, जिस तेजी के साथ भारतीय अर्थव्यवस्था उभरती हुई नजर आई है वो किसी उपलब्धि से कम नहीं है। 2014 से पहले जो फ्रेजाइल फाइव में गिनी जाती थी, आज वही अर्थव्यवस्था फेबुलस फाइव तक का अपना पूरा सफर तय कर चुकी है। और अब जो नया सफर है वो है विश्व की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति बनने का, और इसी दिशा में लगातार हम आगे बढ़ रहे हैं। वहीं इस वित्त वर्ष के शुरुआती महीने यानी अप्रैल की अगर हम बात करें तो देश के आर्थिक विकास को गति देने वाली एक और अच्छी खबर आज सामने आई है। दरअसल जीएसटी लागू होने के बाद से अप्रैल महीने में कलेक्शन अब तक का सबसे अधिक दर्ज किया गया है। सरकार की तरफ से अप्रैल के GST कलेक्शन का जो डेटा है वो जारी कर दिया गया है। अप्रैल के महीने में GST कलेक्शन ने सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं। GST कलेक्शन में बारह दशमलव चार फीसदी का इजाफा देखने को मिला है। इस इजाफे के बाद अप्रैल का GST कलेक्शन दो दशमलव एक शून्य लाख करोड़ के पार पहुंच चुका है। डेटा के मुताबिक रिफंड के बाद नेट रेवेन्यू की भी अगर हम बात करें तो इसमें इजाफा दर्ज किया गया है और ये इजाफा करीब सत्रह दशमलव एक फीसदी का है। नेट रेवेन्यू का जो डेटा है उसकी अगर हम बात करें तो एक दशमलव नौ दो लाख करोड़ रुपए ये रहा है। जीएसटी लागू होने के बाद से अब तक का सबसे बड़ा मासिक जीएसटी संग्रह है जो कि अभी तक हमने देखा है अप्रैल के महीने में। वहीं शुद्ध जीएसटी संग्रह की अगर हम बात करें तो ये सत्रह दशमलव एक फीसदी की इसमें बढ़ोतरी दर्ज हुई है। वहीं रिफंड जारी के बाद शुद्ध जीएसटी एक दशमलव नौ दो लाख करोड़ रुपए रहा है। अप्रैल माह में सीजीएसटी कलेक्शन तैंतालीस हज़ार आठ सौ छियालीस करोड़ और एसजीएसटी कलेक्शन तिरपन हज़ार पाँच सौ अड़तीस करोड़ रुपए रहा। गौरतलब है कि बीते वित्त वर्ष में मासिक जीएसटी कलेक्शन डेढ़ लाख करोड़ से ज़्यादा ही रहा है। वहीं चालू वित्त वर्ष यानी 2024 और 25 के पहले महीने में ही जीएसटी जिस तरीके से नया रिकॉर्ड बना रहा है, सीधे तौर पर अर्थव्यवस्था को मजबूती देने के जो संकेत हैं वो यहाँ मिलते हुए नजर आ रहे हैं। और ना सिर्फ जीएसटी बल्कि अगर बात की जाए और भी तमाम ऐसी गतिविधियां हैं या कारक हम जिनको मान सकते हैं जिसकी वजह से लगातार जो देश की अर्थव्यवस्था है उसमें काफ़ी मजबूती देखने को मिल रही है। फिलहाल ये जो आंकड़ों की अगर खास तौर से बात की जाए, जनवरी, फरवरी, मार्च आपने देखा वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस, जबकि अप्रैल यानी दो हज़ार चौबीस और पच्चीस की जब हम बात कर रहे हैं तो ये पिछले वर्ष के मुकाबले करीब बारह दशमलव चार फीसदी ज़्यादा है।
और अब तक का सबसे अधिक, जी हाँ, अगर हम बात करें अप्रैल महीने की तो इस बार जो GST कलेक्शन किया गया है अप्रैल महीने में वो सबसे ज़्यादा, और कहा जाता है कि शुरुआत अगर बेहतर होती है, अच्छी होती है, तो जाहिर तौर पर आगे का जो सफ़र है वो और भी बेहतर रहने की जो उम्मीद है वो हम मान सकते हैं यहाँ पर। तो ना सिर्फ जो जीएसटी है उसने अपना एक नया जो रिकॉर्ड है वो कायम किया है। अप्रैल महीने के लिए जो जीएसटी के आंकड़े जारी हुए, अब तक का सबसे बड़ा जो मासिक जीएसटी संग्रह अभी तक दर्ज किया गया है। वहीं खासतौर से अप्रैल के महीने की जब हम बात कर रहे हैं, क्योंकि GST कलेक्शन ने अपने सारे रिकॉर्ड तो तोड़े हैं, अब से पहले इतना GST कलेक्शन नहीं हुआ था। दो लाख करोड़ के पार जो GST कलेक्शन है इस बार गया है। सकल जीएसटी संग्रह जो है, जैसा हम आपको बता रहे हैं, करीब बारह दशमलव चार फीसदी बढ़ा है। ये आंकड़े गवाही दे रहे हैं मजबूत अर्थव्यवस्था की। शुद्ध जीएसटी संग्रह में सत्रह दशमलव एक फीसदी की बढ़ोतरी दर्ज की गई है और साथ ही रिफंड जारी करने के बाद शुद्ध जीएसटी एक दशमलव नौ दो लाख करोड़ रुपए रहा है। तो जाहिर तौर पर ये जो आंकड़े अभी तक आए हैं काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाते हैं, लेकिन इसके साथ साथ जब हम बात करते हैं कि कैसे जो दूसरे क्षेत्र हैं जो कि अर्थव्यवस्था को मजबूती दे रहे हैं, उनकी भी अगर यहाँ हम बात करें, क्योंकि एक तरफ तो जीएसटी के जो आंकड़े हैं वो बेहतर होते जा रहे हैं, दूसरी ओर जीडीपी की अगर खास तौर से बात की जाए, क्योंकि विश्व की तमाम जो रेटिंग एजेंसियां हैं उनको संशोधन करना पड़ा अपने अनुमान के लिए, आर्थिक वृद्धि दर की अगर खास तौर से बात की जाए। लेकिन इसके साथ साथ देश के आठ प्रमुख बुनियादी उद्योगों की अगर हम बात करें तो उनकी ग्रोथ में भी इजाफा दर्ज किया गया है। हालांकि अगर बात हम करें, क्योंकि बुनियादी उद्योगों की जो ग्रोथ की खास तौर से हम बात कर रहे हैं, तो इसमें फरवरी में ये करीब सात दशमलव एक फीसदी के मुकाबले कुछ कम नज़र आती है, लेकिन फिर भी जो आठ प्रमुख बुनियादी उद्योगों की ग्रोथ है इसमें इजाफा देखने को मिलता है। मार्च में ग्रोथ पाँच दशमलव दो फीसदी रही और जैसा हम आपको बता रहे हैं कि ये ग्रोथ है इस साल फरवरी में सात दशमलव एक भी नज़र हमें आई थी। लेकिन धीरे धीरे जब हम देखते हैं खासतौर से आठ प्रमुख बुनियादी उद्योगों की अगर बात की जाए, जिसमें कोयला, कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, रिफाइनरी उत्पाद, उर्वरक, इस्पात, सीमेंट और बिजली शामिल हैं। बीते वर्ष मार्च में ये चार दशमलव दो फीसदी थी। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय द्वारा जारी ताज़ा आंकड़ों से ये जानकारी मिली है कि इन क्षेत्रों के उत्पादन की वृद्धि दर बीते वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में सात दशमलव पाँच फीसदी रही, जो इससे पिछले वित्त वर्ष के दौरान सात दशमलव आठ फीसदी के मुकाबले कम है। गौरतलब है कि देश के औद्योगिक उत्पादन सूचकांक यानी आईआईपी में इन आठ प्रमुख क्षेत्रों का योगदान चालीस दशमलव दो सात फीसदी है। आंकड़ों के मुताबिक रिफाइनरी उत्पादों और उर्वरक के उत्पादन में जिस तरीके से कुछ कमी नजर आई है, वहीं एक साल पहले इन क्षेत्रों में नकारात्मक वृद्धि के मुकाबले मार्च में कच्चे तेल, सीमेंट, बिजली के उत्पादन में वृद्धि दर बढ़कर दो फीसदी, दस दशमलव छह फीसदी और आठ फीसदी हो चुकी है।
तो देखा जाए तो कहीं ना कहीं धीरे धीरे से ही एक स्थिरता भी नज़र आती है और बढ़ोतरी भी हम देखते हैं। लेकिन खासतौर से पहले अगर जीएसटी की हम बात करें, क्योंकि एक नया रिकॉर्ड जो यहाँ बनता हुआ नज़र आया है, इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ एक खास मेहमान मौजूद हैं, उनका परिचय आपसे करा दें। वैद जैन जी हमारे साथ मौजूद हैं यहाँ पर, जो कि कर विशेषज्ञ, टैक्स एक्सपर्ट और पूर्व अध्यक्ष हैं आईसीएआई के, और साथ ही हमारे वरिष्ठ आर्थिक संवाददाता अजय मिश्र भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत। पहले वैद जी, मैं आपके पास आना चाहूँगा। जो आंकड़े आए हैं, जाहिर तौर पर माना जाता है कि जो आंकड़े हैं वो गवाही देते हैं, वो बानगी हैं कि कैसे हमारे देश की जो अर्थव्यवस्था है वो मजबूत होती चली जा रही है। लेकिन जो हमारे दर्शक हैं, मैं चाहूँगा उनको आप समझाएं कि कैसे जो जीएसटी के जब आंकड़ों की हम बात कर रहे हैं, ये अर्थव्यवस्था को मदद पहुंचा रहे हैं और उसको मजबूत बना रहे हैं।
<clears throat> देखिए, जब आज की डेट जो जीएसटी का आंकड़ा आया है वो अपना आप में बहुत महत्वपूर्ण है और दो लाख दस हज़ार करोड़ रुपया अप्रैल में जीएसटी से कलेक्शन हुआ है। <clears throat> जीएसटी की कलेक्शन अपने आप में एक बहुत बड़ा इंडिकेटर है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी भारत में कितनी तेज़ी से बढ़ रही है।
हम्म।
देखिए, जीएसटी कैसे कलेक्ट होता है? जीएसटी वो होता है जो हम ट्रांजैक्शन डे टू डे करते हैं, जो प्रोडक्शन होती है, जो उसकी कंजम्पशन होती है, जो यूटिलाइजेशन होती है, उसके ऊपर होती है। और जो हमारा आज की डेट में दो लाख दस हज़ार करोड़ रुपया एक महीने अप्रैल के महीने में आना, और जो कि पिछले वर्ष अप्रैल के मुकाबले में बारह परसेंट से ज़्यादा की ग्रोथ लेके आना, तो ये अपने आप में इंडिकेशन है कि भारत की अर्थव्यवस्था कितनी तेज़ी से आगे बढ़ रही है।
हम्म। जी।
क्योंकि जो टैक्स कलेक्शन है वो अपने आप में एक बहुत बड़ा विश्व विश्वसनीय इंडिकेटर है इकोनॉमिक एक्टिविटी के बारे में। तो जब ये कलेक्शन आ रही है तो इसका मतलब ये है कि यस, भारत की अर्थव्यवस्था बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है।
जी।
अब सवाल दूसरा आता है कि जब ये टैक्स की ऐसी कलेक्शन होती है तो इसमें देश की इकॉनमी को, देश की अर्थव्यवस्था को प्रोपल्शन यानी तेज़ी से बढ़ने का मौका और आगे कैसे मिलता है।
हम्म। जी।
सरकार के पास संसाधन जुट जाएं, पैसा आ जाए, तो क्या होता है कि सरकार को अपनी जो बेशक बहुत सारी जो अपनी सोशल स्कीम्स हैं, जो और बेनिफिट हैं, उसके अलावा सरकार को इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट करने का, निवेश करने का बहुत बड़ा मौका मिलता है।
हम्म। जी।
उस निवेश से इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव होने से और इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ती है और जनरेशन होती है, और इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ती है तो नेचुरली ये है कि लोगों को रोज़गार बहुत सारे मिलेंगे, लोगों को काम मिलेगा, लोगों को वो काम मिलेगा तो जिनको रोज़गार मिलेंगे उनके हाथ में परचेजिंग पावर बढ़ेगी।
हम्म। हम्म। जी।
परचेजिंग पावर जब उन लोगों के हाथ में बढ़ती है तो नेचुरली वो एक अपने आप में डिमांड क्रिएट करते हैं। तो इसे हम इकोनॉमिक्स में एक मल्टीप्लायर इफेक्ट कहते हैं।
हम्म।
तो ये सब चीज़ें जो कलेक्शन है टैक्स की, ये एक अपने आप में एक बहुत बड़ा प्रोपल्शन देती हैं इकॉनमी को कि देश की अर्थव्यवस्था को कैसे आगे बढ़ाया जाए। जो अभी आपने देखा होगा कि विश्व में जितनी भी इंडिकेटर आ रहे हैं, चाहे वो आईएमएफ है, चाहे वर्ल्ड बैंक है, वो कह रहे हैं कि विश्व में बहुत सारे देशों में आर्थिक मंदी होने के बावजूद भारत की अर्थव्यवस्था सबसे तेजी से आगे से बढ़ रही है।
जी। हम्म। बिल्कुल, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहा है क्योंकि हमने देखा है किस तरीके से तेज़ी से उभरती हुई नज़र आती है जो हमारी देश की अर्थव्यवस्था है, भारतीय अर्थव्यवस्था है। अजय जी, इस बारे में आपसे भी जानना चाहूँगा क्योंकि जब हम देखते हैं कि जब पूरे विश्व में जिस तरह का दौर हमने देखा है, कोविड के बाद से भी अगर बात की जाए तो कहीं ना कहीं एक मजबूत स्थिति जो है वो भारतीय अर्थव्यवस्था की नज़र आती है और उसी वजह से हम लगातार कह रहे हैं कि अभी हम पाँचवें पायदान पर हैं, लेकिन बहुत जल्द हम तीसरे पायदान पर भी पहुँचेंगे।
देखिए, we are fortunate to have Ved Jain साहब हमारे पैनल में, और वो जीएसटी और जीडीपी ग्रोथ को लेकर के लगातार कमेंट करते रहे हैं और उनसे बड़ा विशेषज्ञ कोई है नहीं। लेकिन फिर भी अगर आप देखें तो जो देश ने विकसित विकसित भारत का लक्ष्य रखा है दो हज़ार सैंतालीस तक, तो जैसा कि जैन साहब ने सबसे पहले कहा कि एक विकासशील देश को सबसे ज्यादा जरूरत इस वक्त होती है बुनियादी ढांचे पर खर्च करने की।
जी।
हमारा जो वेलफेयर स्टेट है जिसमें हम बहुत सारी योजनाएं ऐसी होती हैं जिसको सरकार को खर्च करना ही करना होता है। अगर 25 करोड़ लोग गरीबी रेखा से बाहर आए हैं और कोविड जैसी महामारी के लिए हमें कंटिजेंसी प्लान्स भी करने होते हैं, तो इतनी तेजी से बढ़ रही अर्थव्यवस्था, विकासशील व्यवस्था, अर्थव्यवस्था और विकसित होने का एक लक्ष्य, ये तीनों ही जो कॉम्बिनेशन है, आप डिमांड करते हैं कि अर्थव्यवस्था में ज्यादा से ज्यादा स्ट्रांग ग्रोथ हो और कॉरेस्पॉन्डिंग आपका टैक्स कलेक्शन बेहतर हो।
जी। जी।
Broad based taxation system GST को कहा जाता है, कंजम्पशन बेस्ड कहा जाता है, और अगर जीएसटी का कलेक्शन बढ़ता है इसका मतलब कंजम्पशन हमारे देश में बढ़ रहा है। तो किसी भी देश का डेवलप होना उसके लिए एक ये भी संकेतक है कि आप कितना कंजम्पशन करते हैं और टैक्स कलेक्शन के रूप में वापस देश को कितना देते हैं।
जी।
तो आज एक बहुत प्राउड मोमेंट है किसी भी देशवासी के लिए, क्योंकि हर कोई इनडायरेक्ट टैक्सेशन में पार्टिसिपेट करता है, जीएसटी देता है जब भी वो कोई चीज खरीदता है, तो देश के विकास में योगदान करने का जो एक जो एक खुशी होती है वो शायद सभी के मन में होगी।
जी। हम्म। जी।
लेकिन डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन अगर आप देखें पिछले साल का, तो उसमें 19.58 लाख करोड़ रुपीस का कलेक्शन हुआ था, 18% ज्यादा था पिछले साल के मुकाबले।
हम्म। जी।
इनडायरेक्ट टैक्स कलेक्शन चौदह लाख चौरासी हजार के आसपास रहा है।
हम्म।
लेकिन अब जो सीबीआईसी कह रही है वो ये कह रही है कि हम 1.8 लाख करोड़ रुपीस का औसत जीएसटी कलेक्शन इस साल के हर महीने में देखेंगे। तो पहले आपने देखा 1 लाख का औसत, उसके बाद 1.5 लाख का औसत, फिर पौने दो लाख का औसत, और अब लगता है कि 1.8 जो सीबीआईसी चेयरमैन बोल रहे हैं, तो करीब करीब आप पौने दो और दो के बीच में एक नया लक्ष्य आते हुए देखेंगे।
जी। हम्म।
उसमें टेक्नोलॉजी ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया है, जिस पर हम आगे चर्चा कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, तो जाहिर तौर पर अगर हम 2022 और 23 की बात करें तो करीब ये डेढ़ लाख करोड़ रुपए रहा था और वित्त वर्ष 2023-24 में एक दशमलव छः आठ लाख करोड़ रुपए का रहा था, जो कि अब जाहिर तौर पर उम्मीद यही है कि इसमें और ज़्यादा इजाफा होता नजर आएगा। फिलहाल इस बारे में और भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन यहाँ रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होंगे। आप बने रहिए DD News पर।
अरे ममता, कहाँ जा रही है भरी दोपहरी में?
कहीं नहीं माँ, बस वोट डाल कर आई।
बाहर धूप देख रही है?
तुम इससे कड़ी धूप में मीलों चलकर पानी लेने जाती थी और आज हमारे घर में खुद पानी चलकर आता है। अरे माँ, जिसने घर तक नल से जल पहुँचाया है उसको वोट देने के लिए धूप छांव थोड़ी ना देखेंगे। चलो माँ, साथ चलते हैं।
जिसकी गारंटी ने जिंदगी संवारी, उसको वोट देने की गारंटी हमारी।
एक बार मोदी सरकार।
कमल का बटन दबाएं, भाजपा को जिताएं।
शुक्ला बता रहा था आपके बाबूजी ने जायदाद का कुछ हिस्सा नौकर के नाम कर दिया।
अब नौकर हर काम अपना घर समझ के करेगा।
समर कूल, जो हर दिल करे कबूल।
तुम्हें पता है इन्वेस्टर्स के लिए एक इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड होता है आईपीएफ। लेकिन अगर तुम्हारा ट्रेड एक्सचेंज पर एग्जीक्यूट नहीं हुआ या फिर कोई गारंटीड रिटर्न्स वाली स्कीम है तो ये आईपीएफ आपकी मदद नहीं कर सकता है।
और अगर आपका ब्रोकर ही डिफॉल्टर बन जाए तो?
तो फिर आईपीएफ आपको कॉम्पेंसेशन दिला सकता है।
कहां से सीखा?
एनएसई की साइट पर।
सोच कर, समझ कर, इन्वेस्ट कर।
तो ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत हमारी इस विशेष पेशकश में, जिसमें लगातार हम बात कर रहे हैं कैसे जीएसटी जो है वो इतिहास रच रहा है, देश की अर्थव्यवस्था लगातार मजबूत होती जा रही है और देश आत्मनिर्भरता की तरफ आगे बढ़ता हुआ भी नजर आता है। वेद जी, लेकिन जब जीएसटी व्यवस्था शुरू की गई थी कई तरह के सवाल इस पर खड़े किए गए थे और ये वही जीएसटी है जो आज नए रिकॉर्ड पर पहुंच रही है।
<clears throat> ठीक, आपने बिल्कुल ठीक कहा। देखिए, जब 1 जुलाई 2017 को जीएसटी लागू किया तो बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे सवाल पूछे थे कि जीएसटी कामयाब होगा नहीं होगा, क्योंकि विश्व के कुछ देशों में जब जीएसटी लगाया था वहाँ के उनके बारे में उनकी कामयाबी के ऊपर बहुत बहुत सारे सवाल आए थे और कई जगह व्यवस्था कामयाब भी नहीं हुई थी। लेकिन भारतवर्ष में जिस तरह से जीएसटी लागू किया गया और जिस तरह से जीएसटी काउंसिल ने समय समय पर उसमें जो जो दिक्कतें आई, जो जो रुकावटें आई उसको एड्रेस किया, जिस तरह से बिजनेस कंसर्न्स को एड्रेस किया, जिस तरह से उस टेक्नोलॉजी को यूज़ किया, जिस तरह से टैक्स एवेजन को कंट्रोल किया, वो अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण है, वो एक बहुत महत्वपूर्ण कदम था और जिसकी कामयाबी ये सारे इसी वजह से हुई कि सरकार ने इसके ऊपर अपना पूरा फोकस रखा और चोरी को रोका, टेक्नोलॉजी को यूज़ किया और लोगों की ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस को बड़ा ईज़ किया।
जी। हम्म। जी। वो काफ़ी अब बेहतर होता नजर आता है। हम्म। जी। जी। हम्म।
आज घर बैठ के आप सारा काम कर सकते हैं, आपके ई वे बिल इश्यूज होते हैं, आपके डॉक्यूमेंट सारे कंप्यूटर पे आते हैं, आपका रिकन्सिलेशन हो जाता है, तो इससे बहुत बड़ी सुविधा मिली है।
जी। जी। ये भी एक हम मान सकते हैं कि खास बिंदु रहा।
एक कैस्केडिंग इफेक्ट भी खत्म हो गया टैक्स के ऊपर।
जी बिल्कुल। तो देखिए किस तरीके से लगातार, क्योंकि जब हम कह रहे हैं कि कितना फ़ायदा जो है वो लोगों को भी होता है और जैसा अजय बता रहे थे कि हर किसी का जो योगदान है वो इसके ज़रिए जाता है। लेकिन ऐसे में अजय आपके पास भी हम आना चाहेंगे, क्योंकि जब जब हम बात करते हैं कि किस तरीके से जो अर्थव्यवस्था है मजबूत होती जा रही है, लेकिन जैसा कि अभी वेद जी ने भी कहा कि हर एक बिंदु हैं जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहते हैं और अब जो है एक आम आदमी जो है जब वो कुछ चीज़ खरीदता भी है तो ज़ाहिर तौर पर टैक्स तो पे करता ही है, लेकिन उसके साथ साथ एक परचेजिंग पावर जो है उसमें इजाफा होता है, क्योंकि जो खपत है वो लगातार बढ़ रही है। और ये एक तरह की किस्म कह सकते हैं कि जो डिमांड और सप्लाई का जो रूल है वो यहाँ भी नज़र आता है और इसका सीधा फ़ायदा कहीं ना कहीं देश की अर्थव्यवस्था को मिल रहा है।
अब देखिए मुकुल, GST कलेक्शन बढ़ने से, बढ़ने के पीछे जो ग्रोथ का बढ़ना है वो तो एक वजह है ही, लेकिन साथ ही साथ सरकार और टैक्स पेयर्स के बीच में जो संबंध है उसको भी एक, उस रिलेशन को भी ये रिफ्लेक्ट करता है।
जी।
और जिस तरह से 360 डिग्री प्रोफाइलिंग की जा रही है टैक्स पेयर्स की, ये पता लगाने के लिए कि कौन से वो लोग हैं जो वाकई इनकम जनरेट तो करते हैं लेकिन समय पे अपना जीएसटी फाइल नहीं करते हैं, और जीएसटी व्यवस्था में आने पर किसी भी कारोबारी को क्या फायदा होता है, उन फायदों को टेक्नोलॉजी के माध्यम से उन तक पहुंचाना और समय पर उनको रिफंड देना, ये सब कुछ ऐसे टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशंस हैं जीएसटी नेटवर्क की तरफ से जिसने लोगों को प्रोत्साहित भी किया है।
जी। हम्म।
जीएसटी व्यवस्था का सरल होना इसमें एक बहुत बड़ा योगदान देता है। और मैं चाहूंगा वेद जैन साहब इस चीज पर टिप्पणी जरूर करें, करें कि जो नॉन फाइलर्स थे या फिर जो टैक्स इवेडर्स के खिलाफ जो एक मुहिम चलाई गई है सीबीआईसी की तरफ से, जिसमें फ्रॉड इनपुट टैक्स क्रेडिट को लेकर के एक बड़ा अभियान चलाया गया और उसके बाद में हमने देखा कि कंप्लायंस बढ़ा।
जी।
तो इस तरह से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल, जिसमें आप एआई और एमएल का इस्तेमाल करते हैं डेटा को कलेक्ट करने के लिए, डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन के जो फिगर्स हैं या सोर्सेज हैं उनको इनडायरेक्ट टैक्सेस के साथ मैच करते हैं और उसके बाद आप उन लोगों का पता लगाते हैं जो टैक्स इवेडर्स हैं या फिर नॉन फाइलर्स हैं।
हम्म। जी।
तो शायद जो कंप्लायंस इस वजह से भी बढ़ा है क्योंकि चीजें थोड़ी सी आसान भी हुई हैं और सरकार ने, जीएसटी नेटवर्क ने खासतौर पर टेक्नोलॉजी का बेहतर इस्तेमाल किया है कलेक्शन को और ज्यादा स्मूथ करने के लिए।
हम्म। हम्म। जी।
तो इस चीज पर भी मैं शायद जैन साहब का कमेंट इनवाइट करना चाहूंगा, आपकी इजाजत।
बिल्कुल। जी, एक यानी काफ़ी सरल और पारदर्शी जो है वो पूरी व्यवस्था अब नज़र आती है। और शुरुआत में ये भी वेज दिक्कतें होती थी, लोगों को लग रहा था कि जीएसटी नई व्यवस्था आ गई है, कैसे इसको फिल करना होगा, लेकिन जैसे अजय जी हमें बता रहे हैं कि अब काफ़ी आसान जो है उसको कर दिया गया है, पारदर्शिता उस सिस्टम में नज़र आती है और साथ ही साथ जो टैक्स चोरी है उस तरह की भी घटनाएं अब काफ़ी कम हो चुकी हैं।
देखिए, कैस्केडिंग इफेक्ट बहुत तकलीफ का कारण था। फिजिकल डॉक्यूमेंटेशन थी और हर मल्टी स्टेज पे टैक्स लगता था, उसमें चोरी होने के साधन बहुत सारे थे।
हम्म।
तो क्या हुआ, जीएसटी जब से आया तो एक वन नेशन वन टैक्स का जो फार्मूला अडॉप्ट किया गया, तो अब आपको देश में हर देश में एक प्रोडक्ट के ऊपर एक ही रेट का टैक्स लगता है, तो आप कोई आर्बिट्राज नहीं कर सकते हैं।
जी। हम्म। जी।
दूसरा, जो जिस ढंग से कंप्यूटराइजेशन हुआ, डिजिटाइजेशन हुआ, तो आपने कोई ट्रांजेक्शन की है वो अनरिपोर्टेड रह जाए, वो असंभव है आज की डेट में।
हम्म। जी।
और उसी के साथ अगर आपने एक ट्रांजेक्शन एक जगह रिकॉर्ड हो गई तो उसका काउंटर पार्ट कहीं ना कहीं दूसरी उसका मिरर इमेज कहीं नज़र आ रहा है, तो उस कंप्यूटराइजेशन ने बहुत भारी मदद की है।
हम्म। जी।
विद द रिजल्ट क्या हुआ है कि डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स यानी जीएसटी और इनकम टैक्स एक दूसरे के पूरक बन गए।
हम्म।
अगर आपने कोई इनकम टैक्स में इनकम दिखाई है जिसका जीएसटी से मैच नहीं हो तो जीएसटी वाले को इंडिकेशन लगता है कि आपकी ये इनकम आ रही है, इसके ऊपर टैक्स कहाँ जा रहा है।
जी। जी।
और उसी तरह से अगर आपने कोई जीएसटी में आपके टर्नओवर नजर आ रही है और उसमें इनकम नहीं आ रही तो इनकम टैक्स वालों को पता लगता है कि आपने जीएसटी में इतनी टर्नओवर की है तो इसका कहाँ है।
यानी अब आसानी से पता लगाया जा सकता है एक तरीके से।
और साथ ही लेकिन एक साधारण और ऑनेस्ट टैक्स पेयर के लिए बहुत ईजी हो गया है, क्योंकि उसकी रिपोर्टिंग सिस्टम और मैकेनिज्म सिस्टम बहुत इंप्रूव कर गया है।
जी। हम्म।
और उपभोक्ता के लिए भी इजी हो गया है, क्योंकि अगर टैक्स में कहीं चोरी का रास्ता नहीं होगा तो जो टैक्स के कैस्केडिंग इफेक्ट थे उससे वो चीज़ें सस्ती भी हो जाती हैं।
जी। और बिल्कुल हमने देखा था, इसी के लिए एक अभियान भी चलाया गया था कि जो बिल है उसको ये कहा गया था कि आप जो भी कुछ खरीदते हैं अपना बिल लीजिए, उसको अपलोड कीजिए। तो एक तरीके से जागरूकता जो है उसको भी बढ़ाया जा रहा है लगातार उपभोक्ताओं के लिए, जिससे इस तरह की जो घटनाएं हैं उनमें और कमी आ पाए। जी वे जी।
हाँ, देखिए क्या हुआ है कि जो आज की डेट में हम इसे 360 डिग्री कहते हैं, पूरा प्रोफाइलिंग कहते हैं, तो जो आज की डेट में सरकार की या जीएसटी पर्टिकुलरली, देखिए सबसे बड़ी कामयाबी सरकार का फोकस कि जीएसटी को कामयाब करने के लिए हर कदम उठाए गए, जिसमें जो दिक्कतें थी उसे हटाई गई।
हम्म। जी। जी।
और इसीलिए जो आपने बात कही ना कि जो आप बाजार से चीज़ें खरीदते हैं और आपके हाथ में जो इनवाइस है उसकी वेरिफिकेशन का प्रोसेस, ताकि लोगों को कोई इनवाइस नकली नहीं मिले तो उससे आप इमीडिएटली आप ढूंढ सके कि आप ये इनवाइस का टैक्स पे नहीं हुआ है।
जी।
ये अपने आप में बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट था जो सरकार ने उठाया।
हम्म। जी।
सबसे ज़्यादा आपने देखा होगा 2017 से लेकर दो आज तक के बीच में जहाँ जहाँ दिक्कतें आई, जो हमने प्रिजम्पटिव मॉडल ऑफ टैक्सेशन निकाला, जो फिक्स मॉडल ऑफ टैक्सेशन निकाला, रेस्टोरेंट के लिए अलग कंसेशन दिया, स्मॉल ट्रेडर के लिए अलग कंसेशन दिया, स्मॉल सर्विस प्रोवाइडर को अलग कंसेशन दिया, उससे क्या हो गया, ईज भी हो गई डूइंग बिजनेस की और कलेक्शन भी इंप्रूव करके चली गई।
जी। हम्म। हम्म। यानी कैटेगराइज जो किया गया वो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। और इसमें खासतौर से लगातार देखिए, लगातार जो हम कह रहे हैं कि कैसे जो जीएसटी का डेटा है वो इतिहास रच रहा है, रिकॉर्ड स्तर पर वो नज़र आता है और इसके लिए जो तमाम कारक हैं, जो परिस्थितियां बनती हुई नज़र आ रही हैं, वो हम कह सकते हैं कि काफ़ी लाभकारी हैं देश की अर्थव्यवस्था के लिए भी, जो उसको मजबूती दे रही हैं। फिलहाल हमारी चर्चा आगे भी जारी रहेगी, लेकिन यहाँ रुक रहे हैं एक और छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होते हैं।
मेरे एक वोट से पिछले 10 साल में 10 करोड़ से भी ज्यादा गृहिणियों को सस्ती रसोई गैस मिली और अब मेरे ही वोट से उस हर रसोई तक पाइप से सस्ती गैस पहुंचेगी। ये मोदी की गारंटी है और मेरी गारंटी?
कमल का बटन दबाएं, भाजपा को जिताएं।
गोल्डी छोले मसाले जहां जाएं रिश्ते बनाएं।
जहाँ जाए रिश्ते बनाए गोल्डी मसाले।
तो ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर स्वागत हमारी इस खास पेशकश में, जहां लगातार आपको हम बता रहे हैं कैसे जो जीएसटी के जो अप्रैल के कलेक्शन के डेटा आया है उसने रिकॉर्ड पुराने जितने थे रिकॉर्ड सारे तोड़ दिए हैं, नए रिकॉर्ड पर अब ये पहुंच गया है। इस बारे में अजय आपसे और हम जानकारी लेना चाहेंगे, क्योंकि अब से पहले जैसा बता रहे थे कि फिर हम जनवरी में हमने देखा था, पिछले वित्त वर्ष की अगर बात की जाए, पहले जनवरी में सबसे ज़्यादा जो कलेक्शन है वो नज़र आया था, उसके बाद मार्च की स्थिति हमने देखी थी। लेकिन अब जैसे जैसे अब क्योंकि नया वित्त वर्ष शुरू हो चुका है और इस जब ये वित्त वर्ष खत्म होगा तो सालाना जो मासिक एक औसत जो है उसके बारे में आप बता रहे थे कि किस तरीके से वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन जो क्या कुछ लक्ष्य है वो हम लेकर चल रहे हैं इसके लिए भी, और उसका जो फ़ायदा है वो किस तरीके से नजर आएगा अर्थव्यवस्था पर।
हम्म। देखिए, जो नए ट्रेंड्स आ रहे हैं मुकुल, उसमें दो जो अभी ताज़ा आंकड़े हैं उन पर आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा। जो अभी ताज़ा आंकड़े जारी किए गए हैं उसमें उत्तर प्रदेश, पंजाब, दिल्ली, हरियाणा जैसे स्टेट्स ने बाकी स्टेट्स की तुलना में बेहतर किया है। तो ये स्टेट्स के बीच में भी एक, एक स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को दिखाता है। जिस तरह से कई सारे स्टेट्स हैं जो वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी का लक्ष्य उन्होंने अपने सामने रखा है। तो ऑब्वियसली अगर स्टेट गवर्नमेंट्स आपस में कम्पीट करती हैं, अपने यहाँ पर ज़्यादा निवेश को न्योता देती हैं, अपने यहाँ ज़्यादा प्रोडक्शन बढ़ाती हैं, अपने यहाँ ज़्यादा कंजम्पशन करती हैं, तो फिर वहाँ से कलेक्शन भी आगे बढ़ता है, जो कि स्टेट के रेवेन्यू में, जीएसटी रेवेन्यू में दिखाई देता है। तो राज्यों के बीच में जो कंपटीशन है, मिसाल के तौर पर उत्तर प्रदेश का तमिलनाडु को सरपास करना, ये एक अच्छा संकेत कहा जा सकता है।
हम्म।
और दूसरी ओर जो विदेशी कंपनियां हैं जो ऑफशोर सर्विसेज कंपनीज भारत में लगा रही हैं, उनकी, उनकी, उनकी गतिविधियों में जो बढ़ोतरी देखी गई है लगभग डबल हो चुकी है 2015 से अगर हम तुलना करें तो ये एक दिखाता है कि हम सर्विसेज लेड इकोनॉमी हैं और मैन्युफैक्चरिंग को जो हमारा बढ़ता हुआ फोकस है वो, वो भी जिम्मेदार है इन जीएसटी कलेक्शंस में।
हम्म। जी।
और जिस तरह से वेजन साहब लगातार करें, हम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं, 360 डिग्री प्रोफाइलिंग कर रहे हैं, उसका भी असर इन आंकड़ों पर आपको स्पष्ट तौर पर दिखाई दे रहा है।
जी बिल्कुल, ज़ाहिर तौर पर हम देख सकते हैं किस तरीके से बदलाव नज़र आता है। और एक छोटी सी टिप्पणी यहाँ जी आपसे भी मैं लेना चाहूँगा आखिर में, क्योंकि जब हम विकास की बात कर रहे हैं, आर्थिक विकास की हम बात कर रहे हैं, और जब खासतौर से जो जीडीपी के आंकड़े हैं वो भी हमें पूरी तरीके से सकारात्मक नज़र आते हैं, ऐसे में आपको क्या लगता है किस गति के साथ जो और भी फिर चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर की हम बात करें या दूसरे जो कारक हैं उनकी बात करें, उनका जो विकास कार्य है वो होता हुआ नज़र आएगा?
<clears throat> देखिए, जैसे अब अजय जी कह रहे थे कि अभी जो टैक्सी COLLECTIONS हैं जीएसटी की जो अगले वर्ष के लिए प्रोजेक्ट की जा रही हैं वो एक लाख अस्सी हज़ार करोड़ रुपए पर मंथ की है, तो जो मैं समझता हूँ बाईस लाख करोड़ रुपए साल का आएगा लगभग।
जी। हम्म। जी।
और 22 लाख करोड़ रुपए सरकार के पास आने का मतलब लगभग हो गया कि पिछले वर्ष से 15% के लगभग ग्रोथ होकर 20% की ग्रोथ, 15 से ग्रोथ आएगी।
हम्म।
ये जो एक्स्ट्रा पैसा सरकार के हाथ में आता है तो सरकार को अपनी स्कीमें चलाने में और जो इंफ्रास्ट्रक्चर और कैपिटल एक्सपेंडिचर होती है उसमें बढ़ोतरी मिलती है।
जी। हम्म। जी।
तो जैसे हम कहते हैं कि एक इंडस्ट्री लगती है तो एक इंडस्ट्री में अगर वो प्रोडक्शन बढ़ती है तो नेचुरली उस प्रोडक्शन से अगले साल की प्रोडक्शन और बढ़कर आएगी।
जी।
तो वो जो एक्स्ट्रा ग्रोथ आएगी उससे मुझे सबसे ज़्यादा लगता है कि इससे कंट्री के अंदर जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो बढ़ के जाए बढ़ के जाएगी और प्रोडक्शन बढ़ती है तो नेचुरली दो चीज़ें इमीडिएटली इम्पैक्ट करती हैं, रोजगार ज़्यादा पैदा होते हैं और साथ ही साथ में उसके साथ डिमांड बढ़ती है, क्योंकि हर व्यक्ति को।
हम्म। जी। जी। तो इनके ज़रिए यानी हम मान सकते हैं कि नए कुछ और रिकॉर्ड्स जो हैं वो बनते हुए हमें नज़र आएंगे और ना सिर्फ उत्पादन की हम बात करें, उत्पादन बढ़ रहा है तो उसके साथ साथ रोज़गार बढ़ता है, साथ ही निर्यात जो है वो भी बढ़ता हुआ हमें नज़र आएगा और देश की अर्थव्यवस्था जो है और मजबूत होगी और जो देश है वो आत्मनिर्भर भी जल्द ही हो पाएगा। फिलहाल विजय जी, आप हमारे साथ जुड़े, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही अजय, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो जाना आपने किस तरीके से जो देश की अर्थव्यवस्था है वो अब लगातार आत्मनिर्भरता की तरफ आगे बढ़ रही है और कोशिश यही है कि जल्द से जल्द हम विश्व की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक शक्ति बन पाएँ और उसके लिए जिस तरीके के आंकड़े जो जीएसटी के आ रहे हैं या जो जीडीपी के जो अनुमान थे उसमें संशोधन किया जा रहा है, ये काफ़ी कारगर होंगे जो हमारे देश को जल्द ही विकसित भारत भी बना पाएंगे। फिलहाल इस पेशकश में बस इतना ही, मुझे दीजिए अनुमति, नमस्कार।